Hi Lovelies! मेरे नाव है आर्जिव मेहएग और आज हम थोड़ी साफ सफाई करने वाले हैं और वो साफ सफाई होगी, मेकप ब्रॉशिस की, मेकप में यूज होने वाले टूल्स की और मेकप की सबसे पहले स्टार करते हैं मेक अब ब्रशे से एक बोल में वही टैप वॉटर ही है और मैं इसमें पतन जली हैंड वॉश्च फोड़ा सा डाल रही हूँ आप इसमें डिश वॉशिंग लिक्विट भी डाल सकते हैं इसमें हैंड सो भी डाल सकते हैं या फिर अगर कोई शैम् आप अपके ब्रश क्लीन करने में काम मेला सकते हो पूरा यल्लो हो गया है पानी तो सारी जो प्रोडक्स है वो बाहर आ गई है ब्रश क्लीनिंग एग जैसा भी कुछ सिलिकॉन का आता है वो काफी धाई सो दीन सो रुपए का हो जाता है शिपींग के साथ तो मैंने यहाँ पे लिया है स्क्रेपर जो मैंने यूज नहीं किया है ये एकदम ब्रैंड न्यू है थोड़ी से आपको रफ सर्फेस मिलेगी दोनों तरफ हमें ब्रश क्लीन करने में बहुत आसानी होगी हम इस पे रॉप करेंगे देखे और जो बचा हुआ प्रोड़क्ट है वो बाहर निकल के आ रहा है ऐसे ही दूसरा ब्रश लेंगे तो आप देख सकते हैं मैंने सारे मेकप ब्रशे दे वो वाश करके एक नैप्टीन पर यहाँ पर रग दिये है उपे सुखाने के लिए और सारा जो मेकप है वो बाहर निकाल नेते हैं और मेकप बैग को भी हमें क्लीन करना है अंदर से कहीं ब्लश लगा है कहीं पे कुछ पाउडर गिरा है वेट टीश्यू का उप्योग करेंगे आउटर बॉरी है उसे भी क्लीन करेंगे देखें अब आती है सारे मेकप की बारी तो यह अब ही सब निकलने लगा है इसके आसपस जो भी जमा हुआ था देखें अभी यह बॉटल फांडेशन की क्लीन हो चुकी है इसलिए हमने एक ट्रे जैसा मेरे पास है यहां पर मैंने रखी है मेरी फांडेशन की यह जो बॉटल है वो अभी उसका कैप देखें काफी अंदर से सब फांडेशन और वो सब लगा हुआ है तो हम उसे भी उसी तरीके से बी-बी क्रीम की जो ट्यूब है वो देखें बाहर यहां पर और बहुत कुछ प्रोड़क्ट लागी है क्योंकि हम हरोज इपनी जल्दी-जल्दी में चीज़े यूज करते हैं न कि मैंने कैप भी क्लीन कर दिया है अंदर से नेल पॉलिश रिमूविंग जो नया मारकेट से लाए होना बिल्कुल वैसा आपका आईशेडो लग रहा है चली अब लूस पाउंडर की बारी आती हैं अब लूस पाउंडर की बारी आती है और वेट टिशू है उससे सबसे पहले उसका आउटर पैकेजिन क्लीन करेंगे यहां पर भी कुछ लिप्स्टिक लगी थी बुलिट को हम कुछ नहीं करेंगे फिलहाल काफी कुछ लगा हुआ है तो हम बुलिट को अंदर हो सके उतना ले लेंगे और इस साइड्स क्लीन कर देंगे उसका कैप है उसको भी हम क्लीन करेंगे चरी हमारे पास लिक्विड लाइनर हैं उसे भी क्लीन करेंगे और फिर साइड में कई भार बहुत सारा कुछ लगा हुआ होता है तो आप साइड से वह ऐसे क्लीन कर सकते हैं साइड में काफी कुछ लगा था इतना उग्दम से चमक रहे है अब हम हमारे पास जो काजल है पैंसिल उसे भी क्लीन करेंगे क्लीन होगी कई बहुत कुछ लगा हुआ होता है तो आप जो नेल पॉलिश रिमोवर पैड्स होते हैं उससे क्लीन कर दीजे दिखिए कुछ मेर कासा जो लिक्विट लगा हुआ हम ले ले लेंगे इस पैड से यर बर्ड पे और खलीन कर देगे यह के पास है कॉत्न बडड जिसससे आप रिमोव कर सकते हो और मस्कारा को भी हम क्लीन कर देंगे उसको खोलेंगे उसके भी जो साइट्स है वो हम क्लीन करेंगे तो I hope कि मेरा ये वीडियो और कुछ टेप्स है वो आपको यूस्फुल रही होगी मुझे कॉमेंट सेक्षन में लिख वेजेगा आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरी चैनल को लाइक कीजेगा सब्सक्राइब कीजेगा और थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो बाँ बाई